नमस्कार दोस्तों, बजट 2021 ने सैलरीड पेड एम्प्लॉइज के केस में प्रोविडेंट फंड इंटरेस्ट के टैक्सेशन की बात की है। तो बजट 2021 में सर ये प्रोविडेंट फंड इंटरेस्ट के टैक्सेशन का क्या फॉर्मूला आया है, क्या उससे सैलरीड पेड एम्प्लॉइज को प्रोबेबली नुकसान हो सकता है, इस वीडियो में सर इसी पक्ष को लेकर के आपके सामने आ रहा हूं। तो आइए दोस्तों समझते हैं what is the new provision, नया प्रावधान क्या आया है। इसको समझने के लिए सर मैं हल्का सा ध्यान आपका आकृष्ट करूंगा section 10 clause 11 and section 10 clause 12 of income tax law में, जिसमें यह व्यवस्था की गई है कि प्रोविडेंट फंड पर एम्प्लॉय को जो ब्याज ड्यू होता है वो ब्याज टैक्सेबल नहीं होता। अब सरकार ने जो व्यवस्था कर दी है या जो करने जा रही है वो क्या करने जा रही है कि अगर आपका interest accrued on contribution exceeding 2.5 lakh on और आफ्टर फर्स्ट डे ऑफ अप्रैल 2021 है, तो ऐसा जो ब्याज है सर वो एग्जम्प्ट नहीं होगा, यानी वो ब्याज क्या हो गया, टैक्सेबल हो गया। तो बहुत सारे employee sir voluntary provident fund के contribution के रूप में एक्स्ट्रा प्रोविडेंट फंड में contribution करते हैं और वो एक्स्ट्रा प्रोविडेंट फंड के contribution का भी ब्याज अब तक एग्जम्प्ट था। जैसे मान लीजिए फॉर एन एग्जांपल साढ़े आठ परसेंट की ब्याज दर चल रही है सर, तो साढ़े आठ परसेंट का ब्याज आपको वॉलंटरी प्रोविडेंट फंड पर अगर एग्जाम मिल रहा है तो बहुत अच्छा रिटर्न, लेकिन इस पर्टिकुलर एग्जाम रिटर्न को अब नजर लग गई और भारत सरकार ने सर ये कह दिया कि ढाई लाख से ऊपर के contribution पर जो ब्याज आएगा वो ब्याज हम अब टैक्सेबल करेंगे। इस बात को मैं एक उदाहरण के रूप में आगे आपके सामने रखता हूं। अब जैसा मैंने कहा सर, आपके सामने अपनी बात को एक एग्जाम्पल के थ्रू रखता हूं। मान लीजिए दो व्यक्ति मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई, ये एम्प्लॉइज हैं। मिस्टर एक्स की बेसिक सैलरी है सर 6 लाख, इनके अदर अलाउंसेज हैं 9 लाख, इनका पीएफ contribution होता है सर 12% की रेट से 72,000 रुपीस का। इन्होंने खुद से एक वॉलंटरी contribution भी 1 लाख रुपए का किया, यानी total contribution sir mister X का हो गया 1,72,000। अब क्योंकि ये contribution 2.5 लाख रुपए से ऊपर नहीं है तो नए प्रावधान जो प्रोविडेंट फंड के इंटरेस्ट के टैक्सेशन के हैं वो इन पर लागू नहीं होते। अगर मैं मान लूं कि इनके इस साल के क्लोजिंग बैलेंस पर इन्हें साढ़े आठ परसेंट की रेट से अगले साल 14,622 का ब्याज मिलता है, पूरा का पूरा ब्याज दोस्तों एग्जम्प्ट होगा। अब आइए बात करते हैं मिस्टर वाई की, जिनकी बेसिक सैलरी 21 लाख, अदर अलाउंसेज हैं सर 4 लाख के, इनका पीएफ contribution 12% बेसिक पर हो गया सर 2,52,000। इन्होंने खुद से वॉलंटरी contribution भी 2 लाख का किया, यानी टोटल contribution सर अब 2 लाख से 2.5 लाख से ऊपर चला गया, टोटल 4,52,000। तो सर contribution अबाउट 2.5 लाख कितना है, 2,02,000। अब आप देखिए सर, इन्हें टोटल 4,52,000 पर साढ़े आठ परसेंट की रेट से अगले साल के ओपनिंग बैलेंस पर से मिला 38,420 का ब्याज।
इसमें से दोस्तों ढाई लाख रुपए तक का अमाउंट पर जो ब्याज है इक्कीस दो सौ पचास, वो तो एग्जाम्प्ट हो जाएगा और बाकी का जो accrued इंटरेस्ट है वो अब इनके हाथ में टैक्सेबल होगा। तो अब तक सर मिस्टर वाई के हाथ में ये जो अमाउंट टैक्सेबल नहीं होता था वो वित्त वर्ष 2021-22 से टैक्सेशन में आ जाएगा, टैक्सेशन के कवरेज में आ जाएगा। तो ऐसे असेसी सर जिनकी इनकम हायर है या वो ढाई लाख से ज्यादा का कंट्रीब्यूशन करते हैं, उनके लिए सर यहां पर टैक्सेशन इस नए प्रावधान की वजह से होना स्वाभाविक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं ये प्रावधान कुछ हद तक मैं आपको समझा पाया हूंगा। हालांकि अभी भारत सरकार ने इस विषय में प्रॉपर रूल्स या प्रॉपर गाइडलाइंस लेकर के आनी है। जैसे ही वो चीज मार्केट में आएगी मैं आपके सामने उस बात को भी रखने की कोशिश करूंगा। मेरे साथ रहने के लिए, मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।